Hello guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो गाइस यहाँ पे ना मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा सा makeup look क्रिएट किया हुआ है और वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना और एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले यहाँ पे मैं अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ एलोवेरा जेल, जो कि मेरे जितने भी ओपन पोर्स हैं उन्हें क्लोज़ कर देगा और हमारी जो स्किन है ना उसे प्रेप कर देगा अच्छे तरीके से मेकअप अप्लाई करने के लिए। इसे मैं कुछ देर के लिए अपने फेस पे एब्जॉर्ब होने दूँगी, then मैं अप्लाई करूँगी मॉइस्चराइज़र और मॉइस्चराइज़र को भी मैं पूरे अपने फेस पे लगा के इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी अपने हाथों के हेल्प से ही। और यहाँ पे मॉइस्चराइज़र बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि गाइज़ ये आपकी स्किन को ना मॉइस्चराइज़ करता है, हाइड्रेट कर देता है, जिसके वजह से आपका जो मेकअप का बेस है ना वो फ्लेकी नहीं दिखता है, वो बहुत ही फ्लॉलेस दिखता है। और यहाँ पे मैं फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन का फिट मी फाउंडेशन, जो कि इसका शेड है नेचुरल बेज। और ये मैं अपने हाथ पे लेके अच्छे तरीके से अपने पूरे फेस पे dot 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 motion में अपने नेक और फेस एरिया पे अच्छे से लगा लूँगी। एंड then मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे स्विस ब्यूटी का लिक्विड कंसीलर, जो मैं अपने अंडर आई एरिया पे जो भी डार्क सर्कल्स और जितने भी डार्क एरियाज़ हैं मेरे फेस पे और नेक पे, मैं वहाँ पे इसे अप्लाई कर लूँगी। और गाइज़ मैं फाउंडेशन और कंसीलर को एक साथ ही लगा के और ब्लेंड करती हूँ क्योंकि ये ना इससे ब्लेंडिंग भी बहुत अच्छी होती है और आपका जो बेस है ना वो बहुत ही फ्लॉलेस दिखता है, बहुत ही अच्छा दिखता है। और आप जो भी ब्यूटी ब्लेंडर या स्पंज यूज़ करोगे इसे ब्लेंड करने के लिए, उसको उसको ना सबसे पहले आप पानी में डाल के उसे भिगा लो और then सारा पानी निचोड़ लो और उसके बाद इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लो अपने पूरे फेस पर। और आपको पोछा नहीं लगाना है अपने फेस पे गाइस, क्योंकि पोछा लगाने से ना वो आपका जो मेकअप है वो आ, मतलब बिल्कुल सच में पोछा लगाने से वो पोछा ही लग जाएगा और निकल जाएगा मेकअप। और आपको बस डैप डैप करके अपने पूरे नेक पे, अपने पूरे फेस पे इसे फैलाना है। और ऐसे इस तरह से अगर आप ब्लेंडिंग करोगे ना आप अपने बेस की, तो ये बहुत ही अच्छा दिखता है, बहुत ही न्यूड सा और फ्लॉलेस सा लुक आता है आपके बेस का। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा का कॉम्पैक्ट पाउडर एंड यहाँ पे इसे मैं अपने पूरे मेकअप को बेस को बेक करने के लिए यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा जो बेस है वो अच्छा दिखे और लॉन्ग लास्टिंग रहे। सो, ये आ, आपके आ, जो मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग भी रखेगा। और then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एडीएस का ब्राउ पेंसिल अपने ब्राउज़ को फिल करने के लिए। एंड आफ्टर that मैं स्पूली से अपने ब्राउज़ को अच्छे तरीके से सेट कर लूँगी।
Then मैं यहाँ पे अपना आई makeup स्टार्ट करने वाली हूँ गाइज़ और आई makeup के लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ही अगेन आई शेडो पैलेट और ये बहुत ही अच्छा आई शेडो पैलेट है गाइज़ और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ पिंक कलर क्योंकि मैंने पिंक ड्रेस भी पहना है that's why. And अपने पूरे आईलिड पे मैं इसे अप्लाई कर लूँगी और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी और मैं ज़्यादा कलर्स यूज़ नहीं कर रही हूँ, सिर्फ ये पिंक कलर। एंड यहाँ पे मेरा आई makeup कंप्लीट हो चुका है eyeliner और काजल लगा लेने के बाद। एंड then मैं blush यूज़ कर रही हूँ अर्बन कलर्स का और इसका भी जो पिगमेंटेशन है बहुत ही अच्छा है गाइस। यहाँ पे मैं लिक्विड मेबेलिन का लिक्विड लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ और ये जो लिक्विड लिपस्टिक है ना मेरा फेवरेट है। और then मैं यहाँ हाइलाइटर लगा रही हूँ अपने फेस पर। देखो गाइज़ यहाँ पे हाइलाइटर और सारा makeup लगाने के बाद जो ये लुक है ना वो कितना खूबसूरत सा निकल के आया है। सो, आपको कैसा लगता है ये makeup लुक मुझे कमेंट करके बताना, लाइक कर देना, शेयर कर देना।